नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. सबको लग रहा था कि अशोक गहलोत का कांग्रेस अध्यक्ष बनना अब सिर्फ औपचारिकता रह गई है। हालांकि शशि थरूर ने भी नॉमिनेशन पेपर मंगवाया है, लेकिन माना जा रहा था कि सोनिया राहुल की पसंद गहलोत ही है और वही अगले कांग्रेस अध्यक्ष बनने जा रहे हैं। खुद गहलोत ने भी कह दिया था कि अगर राहुल मैदान में नहीं उतरते हैं तो वो आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि जल्दबाजी के चक्कर में गहलोत गलत गेम खेल गए। जयपुर से लौटकर अजय माकन और मल्लिकार्जुन खड़गे ने 10 जनपथ को जो रिपोर्ट दी है, उसके बाद से कहानी बदल गई है। इसके बाद तीन सवाल खड़े हो गए हैं। पहला, क्या कांग्रेस का अध्यक्ष बनने के गहलोत के इरादों पर ग्रहण लग चुका है? दूसरा, सोनिया गांधी की नजरों में सचिन पायलट का नंबर बढ़ गया है। और तीसरा, अगर गहलोत कांग्रेस अध्यक्ष की रेस से बाहर हो चुके हैं तो फिर उनकी जगह कौन लेने वाला है? क्या कांग्रेस में खिलने वाला है कमल? जरा रातों रात बदले इस खेल को अच्छी तरह से समझिए, क्योंकि यह खेल बड़ा दिलचस्प हो चुका है। बताते हैं कैसे। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत को 25 सितंबर की दोपहर तक कांग्रेस के अगले अध्यक्ष के तौर पर देखा जा रहा था, लेकिन शाम होते होते कहानी बदल गई। पार्टी ने दिल्ली से हालात को समझने और मुख्यमंत्री के विकल्प का जायजा लेने के लिए दो पर्यवेक्षकों को जयपुर भेजा था, मल्लिकार्जुन खड़गे और दूसरे अजय माकन। दोनों को विधायकों से बात करनी थी, लेकिन इसके पहले कि दोनों जयपुर पहुंचते, गहलोत के समर्थक लगभग 100 विधायक भरोसेमंद मंत्री शांति धारीवाल के घर बैठे हुए थे। वहीं तय हुआ कि एक भी विधायक पर्यवेक्षकों से नहीं मिलेगा। यही हुआ। गहलोत गुट के विधायकों ने साफ कह दिया कि कांग्रेस अध्यक्ष चुने जाने तक, यानी 19 अक्टूबर तक, वो किसी भी बैठक में शामिल नहीं होंगे। इतना ही नहीं, बैठक के लिए उन्होंने तीन शर्तें भी रख दी। पहली, मुख्यमंत्री गहलोत गुट से बने। दूसरी, सीएम तब घोषित हो जब अध्यक्ष का चुनाव हो जाए। और तीसरी, नया मुख्यमंत्री जो भी बने उसमें गहलोत की रजामंदी जरूर हो। माकन ने विधायकों को अलग-अलग बात करने का भी प्रस्ताव दिया, लेकिन वो नहीं माने। इससे भी भारी तमाशा यह हुआ कि 82 विधायकों से गहलोत ने इस्तीफा दिलवा दिया। इससे सचिन पायलट को सीएम बनने से रोकने की उनकी कोशिश सड़क पर आ गई। अजय माकन और मल्लिकार्जुन खड़गे बैरंग दिल्ली लौट आए, लेकिन उनके रवाना होने से पहले गहलोत दोनों से मिलने मैरियट होटल पहुंचे। नाराज मल्लिकार्जुन खड़गे ने गहलोत से साफ कहा कि जो हुआ उससे हमने कांग्रेस अध्यक्ष को अवगत करा दिया है, जो भी निर्णय लिया जाएगा उसका सभी को पालन करना होगा।
दिल्ली पहुंचते ही दोनों पर्यवेक्षक हवाई अड्डे से सीधे 10 जनपद पहुंचे और सोनिया गांधी के सामने अपनी रिपोर्ट रख दी। इस रिपोर्ट में कहा गया कि गहलोत की तरफ से यह सरासर अनुशासनहीनता थी। जब विधायक दल की मीटिंग बुलाई गई थी तो उसके समानांतर किसी मंत्री के घर पर अलग से बैठक करना अनुशासनहीनता थी। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि गहलोत के समर्थक विधायक अपनी शर्तों को रिजोल्यूशन में शामिल करने की मांग कर रहे थे, जबकि रिजोल्यूशन सिर्फ एक लाइन का होता है, उसमें कोई शर्त नहीं होती। कांग्रेस के इतिहास में सशर्त रिजोल्यूशन आज तक पास नहीं हुआ है। यह संभव नहीं है क्योंकि यह सीधे-सीधे हितों के टकराव का मामला है। कांग्रेस के सूत्रों का कहना है कि मल्लिकार्जुन खड़गे और माकन की रिपोर्ट के बाद अशोक गहलोत के शक्ति प्रदर्शन को सोनिया गांधी ने भरोसे को तोड़ने वाली हरकत के तौर पर लिया है। पार्टी नेतृत्व इस पूरे घटनाक्रम को लेकर गहलोत से बेहद निराश है। उनकी भूमिका को अपमानजनक मानता है क्योंकि खड़गे और माकन खुद नहीं गए थे, वो सोनिया गांधी के दूत थे। अपने दूतों से मुलाकात न करना और अलग से मीटिंग बुलाना 10 जनपद को खलने वाला लगा है। और इसके साथ ही चर्चा उड़ी कि अब अशोक गहलोत कांग्रेस के अध्यक्ष पद की रेस से बाहर हो चुके हैं। जो लोग कांग्रेस की अंदरूनी राजनीति को समझते हैं उनका कहना है कि गहलोत की हरकतों को सोनिया गांधी ने चुनौती के तौर पर लिया है। हाईकमान को लगता है कि इससे बाहर यह संदेश जाएगा कि गांधी परिवार की अब पार्टी पर पहले जैसी पकड़ नहीं रह गई है। ऐसी स्थिति दिखाने से हाईकमान बचना चाहता है। दूसरी तरफ सोनिया गांधी को यह भी महसूस हुआ है कि गहलोत बेलगाम हो गए हैं और वो अपनी सत्ता खिसकती देख किसी भी हद तक जा सकते हैं और यह पार्टी के हित में ठीक नहीं होगा। लिहाजा अब जरूरत है कि राजस्थान कांग्रेस की लीडरशिप में संतुलन बनाया जाए। कांग्रेस नेतृत्व सोच रहा है कि गहलोत को अगर कांग्रेस अध्यक्ष की कुर्सी सौंप दी गई तो वो 10 जनपद की सीधी नाफरमानी पर उतर सकते हैं। ऐसे में अध्यक्ष पद पर किसी और नेता को बनाना बेहतर होगा। इस चर्चा को आधार इसलिए भी मिला कि उधर मल्लिकार्जुन माकन सोनिया गांधी के घर से बाहर निकल रहे थे और उधर भोपाल से कमलनाथ दिल्ली के लिए रवाना हो रहे थे। माना जा रहा है कि कमलनाथ को खास तौर पर सोनिया गांधी ने दिल्ली तलब किया था। इसी के साथ एक नई हवा उड़ी कि गहलोत का नंबर कटने के बाद कांग्रेस में कमल खिलने वाला है। कमल का मतलब कमलनाथ। अध्यक्ष पद की रेस में वो सबसे आगे हो गए हैं। तो क्या गहलोत मुख्यमंत्री की कुर्सी पर कब्जा बरकरार रखने की कोशिश में गलत गेम खेल गए हैं? तो इसका जवाब है बहुत हद तक हां। सोनिया गांधी और राहुल गांधी दोनों को लगने लगा है कि उन्होंने अनुभव और भरोसे के आधार पर अशोक गहलोत को तरजीह दी थी, लेकिन गहलोत ने इसे उनकी कमजोरी के तौर पर लिया है और सोनिया गांधी की ही अनदेखी पर उतर आए हैं।
गांधी परिवार इसे भरोसा तोड़ने वाली हरकत के तौर पर देख रहा है। गहलोत के रुख ने सोनिया और राहुल दोनों को खफा कर दिया है। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान आपको याद होगा, गहलोत जब राहुल से मिलने पहुंचे थे तो उन्होंने उन्हें साफ-साफ समझा दिया था कि एक पद और एक नेता की नीति सख्ती से लागू होगी। सोनिया गांधी को लगता है कि ऐसे में अब गहलोत के जिद पर किसी भी तरह का समझौता अपने ही रुख से पलटने वाली बात होगी। मतलब यह तय है कि अशोक गहलोत और गांधी परिवार के बीच पहले जैसे रिश्ते नहीं रह जाएंगे। पार्टी अध्यक्ष की कुर्सी के लिए अब नए सिरे से पत्ते फेंटे जाने लगे हैं। गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री भले बने रह जाएं, लेकिन अगर उन्हें फिर से सोनिया राहुल का विश्वास जीतना है तो उन्हें सार्वजनिक तौर पर इस बात का भरोसा देना होगा कि वो आइंदे से किसी शक्ति प्रदर्शन के जरिए उन्हें नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करेंगे। गहलोत पक्के कांग्रेसी रहे, यह बात सच है। बात बात पर विचारधारा की बात करते रहे, यह भी सच है। सचिन पायलट ने जब बगावत कर दी थी तो उन्होंने कहा था कि चांदी का चम्मच दिखाने के लिए होता है, उससे खाना नहीं खाया जा सकता। अब उन्हें तय करना है कि वो मुख्यमंत्री की कुर्सी को चांदी का चम्मच मानते हैं या कांग्रेस अध्यक्ष की कुर्सी को। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India। आप सबको सब्सक्राइब कर दें, आप सबको फॉलो कर लें। नमस्कार।